क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है एक्स स्क्वेयर माइनस का सेवन एक्स और माइनस का थर्टी। इसको हम फैक्टराइज करने जा रहे हैं। कांस्टेंट टर्म ये रही, इसके प्राइम फैक्टर्स ले लेते हैं। थर्टी के प्राइम फैक्टर्स हैं टू से फिफ्टीन, थ्री से फाइव और फाइव से वन। इन फैक्टर्स को ऐसे अरेंज करना है कि जब मैं दोनों को ऐड करूं तो कितना आना चाहिए, माइनस का सेवन, और जब मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं तो कितना आना चाहिए, माइनस का थर्टी। ठीक है, तो देखो हम क्या करेंगे, पहले लेते हैं हम टू थ्री ज़ा सिक्स और फाइव, सिक्स में ऐड करो फाइव को या सब्ट्रैक्ट करो, किसी भी तरीके से सेवन नहीं बनता है। ठीक है, अगर मैं ऐसे लेता टू और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन तो भी बात नहीं बन रही है। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, टू फाइव ज़ा टेन और थ्री करता हूँ तो इनको माइनस करके देखो आ रहा है सेवन। ठीक है, तो ये प्रैक्टिस से आते हैं, जब आप ज़्यादा प्रैक्टिस कर लोगे तो आप भी इस तरीके से फाइंड कर पाओगे इनके कॉम्बिनेशन बनाना। ठीक है, तो फिलहाल टेन और थ्री से सेवन मिलता है, लेकिन मुझे चाहिए नेगेटिव का, तो मैं लिखता हूँ इधर माइनस का टेन और इधर लिखता हूँ थ्री। अब देखो इनको ऐड करके माइनस सेवन आ रहा है और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या माइनस थर्टी आ रहा है, देखो बिल्कुल आ रहा है। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिखना है और फिर लिखना है माइनस का टेन एक्स और फिर लिखना है प्लस का थ्री एक्स और माइनस का थर्टी। अब क्या करना है आपको, फर्स्ट टू से कॉमन लेना है। क्या कॉमन आ रहा है, एक्स, तो x minus ten as it is लिखा। ये वाला ब्रैकेट सेम इसके बराबर में ऐसे ही उतार दो आप। ठीक है, इस ब्रैकेट के बाहर वो नंबर आएगा जिसकी मल्टीप्लाई इससे करें तो ये आए, इसी नंबर की जब मल्टीप्लाई इधर करें तो ये आना चाहिए। तो देखो यहाँ एक्स है, यहाँ एक्स है, थ्री चाहिए तो प्लस का थ्री लिख दो, थ्री की एक्स से करोगे ये आएगा, इसकी इससे करोगे ये आएगा। तो बिल्कुल ऐसा ही आ रहा है, यानी कि पीछे के सारे स्टेप्स हमारे करेक्ट हैं। अब कॉमन लेने की बारी, तो देखो एक्स माइनस टेन ये रहा, एक्स माइनस टेन ये रहा, तो हम यही कॉमन ले लेते हैं ब्रैकेट। तो एक्स माइनस टेन अगर मैंने कॉमन ले लिया तो अगले ब्रैकेट में वो आएगा जो ब्रैकेट में नहीं है। तो देखो ये ब्रैकेट है, इसके बाहर एक्स है, ये ब्रैकेट में नहीं है तो इसको लिखो, और देखो इस ब्रैकेट के बाहर प्लस थ्री है उसको लिखो। तो यही हमारा फैक्टराइज होकर आंसर आया है। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर।